बिग बी यानि अमिताब बच्चन के बारे में तो हम सभी ने काफी कुछ सुन और पढ़ रखा है। और अजिताब का जन्म हुआ था, अमिताब के भाई अजिताब के चार बच्चे हैं, जिनके नाम भीम, नमरता, नैना और नीली मा हैं। आज हम पूरे बॉलिवुड के बारे में बात नहीं करेंगे। असल में कई सारे लोगों का कहना है कि अमिताब बच्चन और एश्वर्या राय एक दूसरे को बहुत लंबे समय से जानते थे। इसी वजह से अमिताब बच्चन और एश्वर्या राय को अपनी बहु के रूप में नहीं देखना चाहते थे। क्योंकि उन्हें एश्वर्या राय के कई सारे ऐसे राजपता थे जिनको एश्वर्या राय ने पूरी दुनिया से छुपा रखा था। कई लोगों का तो यह भी मानना है कि एश्वर्या राय अमिताब बच्चन के काफी करीब थी। हालांकि उस वक्त किसी को भी पता नहीं था कि एश्वर्या राय बच्चन परिवार की बहू बनने वाली है। जी हाँ, श्वेता अपने ससुराल से अलग रहती है। लेकिन इनकी खुशी के पीछे की नाराजगी कुछ लोग ही समझ पाते हैं। बेटी नव्या को जन्म दिया था। और हाल ही में उनकी एक वीडियो बहुत ही ज्यादा वाइरल हुई जिसमें यह पार्टी से निकल रही थी। और उस वक्त यह काफी ज्यादा नशे में धुट थी। गर में भी सास बहु की तू, तू, मैं, मैं जारी रहती है। वो जानती थी कि एश्वर्या अभिशेक से काफी ज्यादा पॉपुलर है और टैलेंटेड और खुबसूरत भी है। शुरुआत में तो जया बच्चन को लग रहा था कि एश्वर्या राये ने बच्चन खांदान के साथ रिष्टा जोडने के लिए अभिशेक से शादी की है। क्योंकि उस वक्त उनका करियर डूब रहा था। सल्मान खान के साथ रिष्टे की वजह से कोई भी उनका हाथ नहीं थामना चाहता था। क्योंकि हर कोई सल्मान खांदा था। अब धीरे धीरे दोनों सास बहु की ये खटटपट कम हो रही है। कि कई बार इसके परिणाम भी देखने को मिलते हैं, जहां इंटर्व्यू वगेर हमें, अगर कोई एश्वर्या राय से सल्मान के बारे में कुछ पूछ ले, तो जया बच्चन गुस्से से आग बबूला हो जाती है, अमिताब बच्चन ने करी B-grade की फिल्में, जी हाँ दोस हते हुए भी अमिताब बच्चन को B-grade की फिल्में करनी पड़ी, फाइनाशल क्राइसिस को कम करने के लिए, अमिताब बच्चन ने बूम नाम की फिल्म में काम किया, जिसमें कैटरीना कैफ भी थी कहा जाता है, कि इस फिल्म को करने के लिए, अमिताब बच्चन को की लड़ाई दोस्तों यह बात शायद ही किसी से छुपी होगी कि श्वेता बच्चन और एश्वर्या राय बच्चन एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करती लेकिन क्या आप जानते हैं इसके पीछे की वजह क्या है अभिशेक बच्चन की पहली गर्फ्रेंड करिश्म कपूर जिसे श्वेता बच्चन बहुत पसंद करती थी उनका मानना था कि करिश्मा ही अभिशेक के लिए बेस्ट थी लेकिन एश्वर्या राय बीच में आ गई श्वेता को तो यह भी लगता है कि एश्वर्या राय अभिशेक को परेशान करती है वह अभिशेक से नहीं बलकि घर के पैसों से प्यार करती है और दोस्तों आपको एश्वर्या राय और रनबीर कपूर की फिल्म एदिल है मुश्किल तो याद ही होगी जिसमें एश्वर्या राय ने रनबीर कपूर के साथ काफी एक्स्ट्रीम सीन किये थे दोनों के बीच में काफी रोमैंटिक स परिवार का मानना है कि इस तरह की फिल्म एश्वर्या राय को करने की कोई जरूरत नहीं थी। खैर बड़े घरों में ये सब बातें बिल्कुल आम है कि लोग एक ही घर में रहकर मीलों दूर रहते हैं और किसी को किसी से कोई मतलब नहीं होता। अब बॉलिवुड में कोई भी किसी की मदद कैसे करता है। ये तो आप सभी को मालूम ही होगा उस मदद के क्या माइने होते हैं। ये आप सब अच्छी तरीके से जानते हैं। इन दोनों ससुर और बहु के बीच के रिष्टे को लेकर कई बातें सामने आ चुकी हैं। जिस पर कई सारे आर्टिकल भी छापे गए हैं लेकिन इन बातों को हर बार की तरह दबा दिया जाता है। अब इन बातों का सच्चाई से रिष्टा क्या है। ये बात सच है या नहीं। ये तो हम आपको नहीं बता सकते। लेकिन हम आपको इतना जरूर कहेंगे कि बॉलिवुड के बाकी सभी खांदान की तरह बच्चन परिवार में भी काफी कुछ गोल माल है जिसे छुपाने क की कोशिश करी जाती है। लेकिन सच लोगों के सामने आ ही जाता है तो दोस्तों यह था बच्चन परिवार का काला चिथा। जिसके बारे में आपका क्या खयाल है। नीचे कमेंट बॉक्स में लिख जरूर से बताएं। यदि यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक पकात होगी आपसे। किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।